जितना सिंपल हम अपने घर को रखेंगे ना, उतना ही इसे मेंटेन करने के लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारा सामान हम ख़रीद लेते हैं, कभी ये सोच के कि ये दिखने में अच्छा है या फिर यूज़फुल रहेगा, और फिर ना उस चीज़ को रखने की भी जगह नहीं होती है। तो अगर सामान उतना ही हो जितनी आपको रिक्वायरमेंट है या फिर जितना आपका घर उसे ऑक्यूपाई कर सकता है, अकोमोडेट कर सकता है, उतना ही सामान हमारे घर में हो तो बहुत ही अच्छा रहेगा और आपको आसानी हो जाएगी अपने घर को संभालने में। हेलो गाइस, नमस्ते एंड welcome back. घर में हमारे ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको हम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, लेकिन ना वो सारी चीज़ें भी भले ही छोटी चीज़ हो, कभी-कभी ज़रूरत पड़ती हो, लेकिन वो इम्पोर्टेंट होती है और हर एक चीज़ को प्रॉपरली स्टोर करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि हमारे सैनिटरी नैपकिन्स, अब इसे हम छुपा छुपा के रखते हैं अपने वार्डरोब के अंदर। देखिए, छुपा के रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, आप, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि आप इसे ओपनली किसी टेबल पे रखिए या फिर कहीं भी आप इसे छोड़ दीजिए। इसको आप प्रॉपर स्टोर कीजिए जैसे कि आप दूसरी चीज़ों को स्टोर करके रखते हैं, ताकि ये चीज़ें भी ना इनमें डस्ट ना पड़े और ज़रूरत के टाइम पे बिल्कुल आपको सामने के सामने मिल जाए। तो मैं ये ट्रांसपेरेंट बॉक्स यूज़ करती हूँ और क्योंकि ये खुले खुले पैकेट्स ना बहुत ज़्यादा स्पेस ले लेते हैं, तो इसमें से सारे मैं सैनिटरी नैपकिन्स निकाल कर यहाँ पे रख देती हूँ इस बॉक्स के अंदर। और इस बॉक्स का एक और फ़ायदा है कि जैसे ये ख़त्म होते रहेंगे ना तो आपको पहले ही पता चल जाएगा, क्योंकि ट्रांसपेरेंट है तो दिखेगा और कभी भी आपको इसका शॉर्टेज नहीं रहेगा। तो चलिए एक और चीज़ शेयर करती हूँ, ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी है। आजकल छोटे-छोटे एज में ना बच्चों को पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं और जब वो स्कूल जाते हैं तो उनको नॉर्मल जो पैड्स रहते हैं ना उसमें कंफर्टेबल नहीं रहता है। तो मैं अपनी बेटी के लिए ये वाला जो पैड है वो यूज़ करती हूँ। ये बिल्कुल पैम्पर पैंट्स जैसे आते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही है और ये काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं। और ये आप किसी भी एज ग्रुप के गर्ल के लिए आप ये ले सकते हैं, eight, eight and half years या eight years, nine years, ten years, twelve years, ये बड़े बच्चों के लिए भी मिलता है। इनफैक्ट इसे आप भी यूज़ कर सकते हैं, आपके साइज़ का भी इजीली मिल जाएगा, क्योंकि ना ये काफ़ी कंफर्टेबल होते हैं। स्कूल में बच्चे खेल कूद करते हैं, दौड़ते हैं यहाँ वहाँ, तो उनके लिए ना जो नॉर्मल जो पैड्स होते हैं, सैनिटरी नैपकिन्स होते हैं, वो कंफर्टेबल नहीं होते हैं। इसलिए ऐसे वाले अगर आप नैपकिन्स अपने बच्चों को देंगे तो ये काफ़ी कंफर्टेबल हो जाएंगे उनके लिए और ये जो पीरियड्स के जो चार पाँच दिन रहते हैं वो आसानी से निकल जाएंगे। तो देखिए, ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मैं जो यूज़ करती हूँ वही चीज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मेरी बेटी के लिए मैं ये वाले पैड्स यूज़ करती हूँ तो काफ़ी कंफर्टेबल हो जाते हैं उसके लिए, तो इसलिए आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ, शायद आप लोग को भी ये काम में आ जाए।
सैनिटरी नैपकिन्स का भी प्रॉपर स्टॉक रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी हमारा बाहर जाना नहीं हो पाता है तो इसलिए पहले से ही काफ़ी सारा मैं स्टोर करके रखती हूँ। और जैसे मैंने आपको बताया कि ट्रांसपेरेंट बॉक्स है तो जैसे ही ख़त्म हो जाता है ना तो मुझे पता चलने लगता है, थोड़ा बहुत जब बचा रहता है तो मैं और ला के यहाँ पे स्टोर करके रख देती हूँ। अभी नॉर्मली मैं कुछ पैड्स अपने बाथरूम के जो शेल्फ़ है वहाँ पर भी रखती हूँ, जो कैबिनेट्स लगे हुए हैं, तो ऐसे मैं ना इसको इसी के प्लास्टिक में कवर करके रख देती हूँ ताकि इसमें धूल ना जाए, ये ख़राब ना हो। और ये बाथरूम में रहते हैं ना तो फिर यूज़ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल एंड ईजी हो जाता है। अपने लास्ट वीडियो में मैंने इस शॉपिंग बैग से आपको जो माइक्रोवेव कवर होता है ना वो बनाना बताया था। अब ये कुछ और मेरे पास रखे हुए हैं क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाता है इसलिए मैंने ये कल शेयर नहीं किया। तो देखिए इसका ये वाला पार्ट और भी बचा था मेरे पास, तो इसका भी हम कुछ यूज़फुल ऑर्गेनाइज़र टाइप्स बना लेंगे। इसको मैंने फ़ोल्ड कर लिया है और एक रिबन मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी। इसे भी रिबन भी ख़रीदा नहीं है मैंने, यहाँ पे मेरे पास रखी हुई थी, ठीक है। तो अब जो इसका कॉर्नर है उसको मैं फ़ोल्ड कर दूँगी अंदर ताकि ये फटे नहीं, और इसको फ़ोल्ड करने के लिए भी मैंने हॉट ग्लू यहाँ पे यूज़ किया है। तो दोनों ही जो पोर्शन मेरे पास बचे हुए हैं इस शॉपिंग बैग के, इन दोनों को मैं इस तरह से ना साइड से हॉट ग्लू लगा के इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी, तो ऊपर से ना थोड़ा सा ये नीट लगेगा। साइड से फोल्ड करने के बाद इसको मैं हाफ में फ़ोल्ड करके और इसको इसके जो दोनों साइड्स हैं ना, लेफ़्ट एंड राइट दोनों इसको मैं चिपका दूंगी, तो एक ये बैग की तरह हो जाएगा। और इसको जो दूसरा वाला जो पार्ट है उसको भी हम सेम साइड से फोल्ड करके दोनों पोर्शन को चिपका देंगे। और ये जो रिबन है इसके हेल्प से हम इन दोनों को एक हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र में कन्वर्ट कर देंगे। दोनों को ऊपर नीचे ऐसे साइड में रख देना है और ये जो लेस है ना, ये सॉरी जो रिबन है इसको मैं चिपका दूँगी, जिससे कि ना इसको मैं कहीं भी हैंग कर सकती हूँ और कुछ चीज़ें स्टोरेज के लिए इसको मैं यूटिलाइज़ कर सकती हूँ। इन सभी चीज़ों को स्टिक करने के लिए मैंने हॉट ग्लू यूज़ किया है, काफ़ी अच्छे से उससे चिपक जाता है। लेकिन जो मैंने हैंगर में ये रिबन्स का ऊपर वाला पोर्शन लगाया है वो कहीं निकल ना जाए, उसके लिए मैंने ये बाइंडिंग बाइंडर जो क्लिप्स आती है ना वो मैंने यहाँ पे लगा दी है थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो इसमें ना आप छोटे मोटे सामान के साथ साथ कोई हैवी सामान भी रख सकते हैं, तो ये फिर टूटेगा नहीं। छोटे घरों के लिए जहाँ पे स्पेस कम होता है तो वहाँ पे ऐसे हैंगिंग ऑर्गेनाइजर्स काफ़ी यूज़फुल रहते हैं। तो इसको आप अपने वार्डरोब में भी लगा सकते हैं, वहाँ पे छोटी मोटी चीज़ें आप रख सकते हैं, कहीं भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल भी ना ऐसे जो फ्लैट ऑर्गेनाइजर्स होते हैं, जो हैंगिंग ऑर्गेनाइजर्स होते हैं, बिल्कुल स्पेस आपका कहीं भी नहीं लेते हैं ज़्यादा, और आप छोटी सी जगह पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं काफ़ी सारा सामान स्टोर करके रखने के लिए।
और मैंने तो इससे बिल्कुल वेस्ट चीज़ से बनाया है, एक शॉपिंग बैग जो कि थोड़ा बहुत ख़राब हो गया था उससे मैंने बना लिया है। आप इसके लिए कोई पुराना टॉवल या फिर पुराने जो कपड़े रखे रहते हैं उनको कट करके भी आप इस तरह के ऑर्गेनाइजर्स बना सकते हैं। एक और बहुत बड़ा काम है जिसमें काफ़ी सारा समय हमारा ना वेस्ट हो जाता है, तो ये टाइम हम बचा सकें उसके लिए एक बहुत ही आसान से टिप है। जैसे कि ना हम अपने जो लॉन्ड्री बास्केट होता है जिसमें हम गंदे कपड़े रखते हैं, सारे के सारे कपड़े एक साथ मिक्स हो जाते हैं, कई बार हम एक ही में डाल देते हैं। तो जो सॉक्स रहते हैं, अंडरगारमेंट्स रहते हैं, ये सारे इनको सॉर्ट आउट करने में काफ़ी ज़्यादा समय निकल जाता है, क्योंकि मैं ना इनको सबको एक साथ नहीं धोती हूँ, मैं ये सारी चीज़ें अलग-अलग धोती हूँ। तो ये सारी चीज़ों को सॉर्ट आउट करने में ना मेरा काफ़ी सारा वक्त निकल जाता था। तो मैंने ये जो लॉन्ड्री बास्केट है उसमें ना एक छोटा सा एक शॉपिंग बैग है, इसको मैं यहाँ पे एक रस्सी की हेल्प से यहाँ पे मैं इसको बांध दूँगी और जितने भी सॉक्स हैं या फिर अंडरगारमेंट्स हैं, ये सारी चीज़ें ना हम इनको अलग-अलग रख सकते हैं। तो यहाँ पे एक शॉपिंग बैग नहीं, आप दो तीन बांध सकते हैं। और जैसे सॉक्स अलग रख दिया, अंडरगारमेंट्स अलग रख दिए, हैंकीज़ अलग रख दिए, और आप इसमें लेबलिंग भी कर सकते हैं। तो आपको ही नहीं बाकी आपके जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उन सबको पता रहेगा। तो गंदे कपड़े सब लोग जो लेबल बास्केट है ना उसके अकॉर्डिंग सब डाल सकते हैं। तो इससे आपका ना जो सॉर्टिंग का टाइम है वो काफ़ी सेव हो जाएगा। और आप जैसे मेरी तरह अगर आप भी सारी चीज़ें अलग-अलग धोते हैं तो आपके लिए काफ़ी आसानी हो जाएगी। मैं अपने किचन में यूज़ करती हूँ Audi uni wrap and Audi eco bake के ये प्री कट सर्कल्स। ये जो सर्कल्स होते हैं ये आपको six inches, seven inches, eight inches और नाइन इंचेस के डायमीटर में मिलेंगे और ये आपको पूरा एक बॉक्स में एक साथ ही मिलेंगे सारे के सारे सेट। और ये काफ़ी यूज़फुल है स्टीमर के लिए या फिर आप एयर फ्रायर में भी यूज़ कर सकते हैं और बे-, केक बेकिंग के लिए भी ये परफेक्ट है। Audi uni wrap and Audi eco bake आप अमेज़न और फ्लिपकार्ट से ले सकते हैं। इनके बाइंग लिंक्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मैंने लास्ट टाइम जब अपने वार्डरोब का cleaning आपके साथ शेयर किया था तब मैंने बताया था कि इनको स्टोर करने के लिए जो हमारे हेयर ब्रश होते हैं उनको स्टोर करने का मैं एक और तरीका आपको बताऊंगी जो कि ना काफ़ी इजी है और इसमें कोई पैसे भी आपको नहीं लगने वाले। जो हमारे रोल्स रहते हैं ना, वही जो टॉवल के रोल या फिर जो हम किचन टॉवल यूज़ करते हैं उसके जो रोल बच जाते हैं उसको आप छोटे-छोटे पीसेस में कट कर दीजिए। मैंने इनको एक जो रोल था उसको मैंने हाफ में कट कर दिया है, तो मेरे पास दो इसके पार्ट्स आ गए हैं। अब इसको मैं इस कलर्ड पेपर से कवर कर दूंगी। आप चाहे तो कवर कीजिए या तो आप ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। इसके पीछे मैंने दो छोटे-छोटे जो डबल टेप आते हैं ट्रांसपेरेंट वाले वो लगा दिए हैं।
अब इसको आप कहीं भी स्टिक कर सकते हैं, वार्डरोब के अंदर या फिर कैबिनेट के अंदर कहीं भी आप इसे लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इसके जो कैबिनेट का जो डोर है उस पर लगा दिया है और इस पर आप इजीली अपने जितने भी ब्रश हैं उनको आप स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि जो ब्रश होते हैं ना उनमें बाल बहुत जल्दी फंसे हुए रहते हैं। तो अगर हम इसको अपने दूसरे कोम्स के साथ रखेंगे तो फिर उसमें भी ना ये सारे बाल चिपक जाएंगे। और जब हम घर पे सभी लोग अलग-अलग ही अपने जो ब्रशेस रहते हैं वो यूज़ करते हैं, कोम अलग-अलग सेपरेटली यूज़ करते हैं, तो इनको स्टोर भी सेपरेटली करना चाहिए। मेरे डोर के एंट्रेंस के पास मैंने एक ये हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र लगा के रखा हुआ है, जो कि मैं नॉर्मली अपने बैग्स वगैरह, कीज़ या फिर वॉचेस वगैरह हैंग करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ। लेकिन इस ऑर्गेनाइज़र का एक प्रॉब्लम है कि एक साइड में अगर हमने कुछ भी हैवी चीज़ रख दिया ना तो वो एक साइड पूरा झुक जाता है और ना फिर बहुत ही अनटाइडी लगता है। तो ये मेरा एक, मेरे पास ये रखा हुआ था जो हम रोटी सेकने के लिए यूज़ करते हैं ना, वो जाली अब मैं यूज़ नहीं करती हूँ, तो थोड़ी इसका हैंडल भी टूट गया था, बहुत पुराना भी है, तो इसको मैंने यहाँ हैंग कर दिया है। और यहाँ पे मैं एस हुक्स यूज़ कर रही हूँ। नॉर्मली यहाँ पे ना वैसे छोटे-छोटे जो एस हुक्स मिलते हैं वो यूज़ करना ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा, ज़्यादा कन्वीनियंट रहेगा, लेकिन अभी मेरे पास फ़िलहाल ये बड़े वाले ही एस हुक्स हैं तो इसको मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। फिर मैं जब छोटे वाले ऑर्डर करूँगी तो मैं इसको यहाँ पे चेंज कर दूँगी। तो ये वाली जो जाली है इसको यूज़ करने से ये यहाँ वहाँ बेंड नहीं होगी और आप एक साइड में अगर हैवी कोई बैग वैग लगा भी देंगे ना तो इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा और आराम से आप इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैंग करके रख सकते हैं। और इसमें छोटे-छोटे अगर आप एस हुक्स लगाएंगे तो आप और भी ज़्यादा सामान इसमें स्टोर करके रख पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने बड़े वाले एस हुक्स यूज़ किए हैं तो ये थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा ले रहा है, इसमें छोटे वाले ज़्यादा अच्छे कन्वीनियंटली आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कीज़ और अपनी जो वॉचेस होती हैं और मेरे जो छोटे हैंडबैग्स होते हैं जो मैं डेली यूज़ करती हूँ, तो मैंने वो सारी चीज़ें यहाँ पे हैंग कर दी है। आज के ये सारे आइडियाज़ आपको कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching.